हेलो एवरीवन गूट मॉनिंग कैसे हूँ आप सब स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने यूटूब चैनल पर तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ सुभह के नास्ते की तैयारी और आज सुभह के नास्ते में मैं सिंपल पराठे बना रही हूँ और मैं यहाँ पर कृष्णा के लिए तिकूने पराठे बना रही हूँ टाइम ज्यादा लग रहा था इने बनाने में क्योंकि मैं इने कभी नहीं बनाती कभी यही कहता है तो इसके लिए बना देती हूँ मुझसे बनाने आते नहीं है ठीक से यह तो एक पराटा मेरा बनकर हो गया है तयार और दूसरा भी वैसे ठीक ही बन गया है कोसिस करते हैं त ज्यादा टाइम लगता है तो यहाँ पर मैंने यह डब्बे लगा दिये हैं रैक में और इसके बाद बस मुझे सारे बरतन सिंक में रखने हैं और बरतन साफ करूँगी पहले बरतन साफ करने के बाद ही किचन की सफाई का काम सुरू करती हूँ और बस यहाँ पर आ गई हूँ मैं कपड़े उतारने के लिए और आज मैंने कपड़े सुबह में जल्दी धुल दिये थे सुपह जल्दी मैं 5 बजे उठी थी तो उसी टाइम मैंने मसीन लगा दी थी तो मेरे सारे कपड़े धुल गए हैं और इस टाइम ज़्यादा नहीं हुआ अभी टाइम साड़े आठ कर टाइम हुआ है और सारे कपड़े सूख गए हैं तो जो कपड़े सूख गए हैं वो सारे उतार कर रख दूंगी और मसीन में कपड़े सुखा देते हैं तो उन्हें सूखने में ज्यादा टाइम नहीं लगता जल्दी सूख जाते हैं सारे कपड़े बस यहां से कपड़े उतार कर रख दूंगी और अभी मेरा एक राउंड के कपड़े रह गए थे, लाइट चली गई थी, तो उसके बाद बस मुझे ये कपड़े धुल कर डालने हैं, अगर लाइट का मैं इंतिजार करती रहती तो लाइट का कुछ पता नहीं होता, जो गाउं में रहते हैं, उन लोगों को पता होगा कि गवों में किस तरह की लाइट आती है कोई फिक्स टाइम नहीं होता लाइट का तो मैंने सोचा लाइट का इंतिजार करने से कोई फायदा नहीं है धुल कर डाली देती हूँ ये कपड़े भी सूख ही जाएंगे तो यहाँ पर मैं अपने कपड़े लेकर बैठ दिन तहह करने के लिए तो मैंने सोचा चलो कपड़ों की तहह भी हो जाएगी और आप लोगों से बात भी कर लेंगे वह यह कहावत है ना एक पंद दो काज दो लोगा में एक सास हो जाएंगे और मैं आज आप लोगों से एक बात बता हूँ मैं ऐसे कैमरे के सामने बैठ कर बात करती हूँ ना तो मुझे बहुत ज़्यादा घवदाट सी होती है मेरे से ऐसे बात नहीं होती डर सा लगता है कि कहीं कुछ गलत ना बोल दूँ होती नहीं है चलिए मैं जालता और अपनी वीडियो वोईस ओबर करके बनाती हूँ अब तो थोड़ा सा फिर भी मैं हिम्मत करने लगी हूँ सुरू-सुरू में तो बिल्कुल भी कैमरे के सामने बैठकर बात करने में बहुत ज़दर डल लगता था पताने क्यों अजीब सी घपराट होती है होती नहीं है मेरे से ऐसे आप लोगों से बात बहुत हिम्मत करती हूँ कि मैं ऐसे ही वी वीडियो बनाऊंगी लेकिन मेरे से नहीं बनती और मैं सब की वीडियो देखती हूँ जो बहुत अच्छी लगती है कितने अच्छी से सब लोग बात कर लेते हैं लेकिन पता नहीं क्यों मेरे से नहीं हो पाती और मुझे एक कमेंड भी आया था इस चीज़ के लिए कि आप देहादून ब्लोग अगर रस्मी सर्मा की वीडियो देखा करो वो बहुत अच्छी वीडियो बलाती है तो उनकी वीडियो तो मैं बहुत दिन से देखती हूँ जबसे कि हमने अपना स्मार्टपॉन विदा है तब से मैं उनकी वीडियो देखती हूँ उनकी और बहुत बड़े और भी अब बस मुझे इतना टाइम नहीं मिलता एक तो फुछ की वीडियो में लेगे रहते हैं और जो हमारे प्रेंड है उनकी वीडियो देखनी है तो इतनी नहीं लेकिन देखती ज़रूर हो देना दूं ब्लोगर असनी सर्मा की और एक पाकी फैमिल ब्लोग ये दोनों तो मैं र देखकर अब लगता है कितनी परफेक्ट है कितना अच्छा वोलती है कितनी एच्छी वीडियो बनाती है और हम कहां उनकी ब्राबरी करसकते हैं तो उनके जैसा तो हम सोज भी नहीं सकते बनने की वह इतनी बड़ी यूटूबर है इतने दिन से कार करें यूटूबर हम तो उनके जैसा तो हम बनने की कभी चपने भी सोग सकते मैं तो सोज सकती इतना बड़ा हुई बहुत अच्छी लगती है मुझे हो को जैसी ही होती है हिम्मध करके लेती हूँ और देखी एक डूस 1990 कसी की बहुत होती है यहां ऐसे लोग देखा है वाह mobject और हमें कमेंट पढ़ लनोस ने बना और गर कोई है कर एसले बनाया आई सी में हो आफ ने बनाा दी को बैसे वह बना है और पर यह से फोछवन रहें कि फूंट main collect करने का मन नहीं करता है तो देखिए आपके साथ बात करते करते मेरे कपड़ों की तह भी हो गई का और और अज थोड़े से कपड़े प्रयास करूगी करने का गर्मियों में प्रयास करनी का मेरे कपड़े हो चुके हैं अब मैंने बस अलवारी में सेट करके रख दूँंगी कर दो चुके रख और को चुके रख दूँंगी तो मैंने सारे कपड़े प्रैस करके रख दिये हैं और इसके पापा की पैंट की जो नीचे से तुर्पन होती है वो थोड़ी सी उधर रही थी वो भी मैंने साही करके रख दी है और यहां पर मैं और कृष्णा बैठे हैं बात कर रहे हैं अराम से और मैं देख रही थी अपना फोन और साथ में कृष्णा से भी बात कर रही थी और चलिए अपनी वीडियो का यहीं पर एंट कर लेते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना और जो कोई भी मेरे चैनल पर नया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लेना मिलती हूँ आपसे कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई